हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आज के एक और नई वीडियो में। तो आज हम पढ़ने वाले हैं जीव विज्ञान के पांच बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो हर साल यूपी बोर्ड में पूछे जाते हैं। तो चलिए नंबर एक प्रश्न देख लीजिए, विलुप्त प्रजातियां क्या है। तो नंबर एक प्रश्न है, विलुप्त प्रजातियां क्या है। तो उत्तर देख लीजिए, जीव जंतुओं की वे प्रजातियां जिनका अस्तित्व वर्तमान में पृथ्वी पर से पूर्ण रूप से समाप्त हो गया है, विलुप्त प्रजातियां कहलाती हैं। उत्तर एक बार और देख लीजिए, जीव जंतुओं की वे प्रजातियां जिनका अस्तित्व वर्तमान में पृथ्वी पर से पूर्ण रूप से समाप्त हो गया है, विलुप्त प्रजातियां कहलाती है। उदाहरण देख लीजिए, मॉरिशस में पाया जाने वाला पक्षी डोडो। जीव जातियों की विलुप्ति प्राकृतिक भी हो सकती है तथा अप्राकृतिक भी। उदाहरण एक बार और देख लीजिए, मॉरिशस में पाया जाने वाला पक्षी डोडो। जीव जातियों की विलुप्ति प्राकृतिक भी हो सकती है तथा अप्राकृतिक भी। नंबर दो प्रश्न देख लीजिए, बायोपायरेसी किसे कहते हैं। नंबर दो प्रश्न है, बायोपायरेसी किसे कहते हैं। तो उत्तर देख लीजिए, मल्टीनेशनल कंपनियों व दूसरे संगठनों द्वारा किसी राष्ट्र या उससे संबंधित लोगों से बिना व्यवस्थित अनुमोदन व क्षतिपूरक के जैव संसाधनों का उपयोग करना बायोपायरेसी कहलाता है। एक बार और उत्तर देख लीजिए, मल्टीनेशनल कंपनियों व दूसरे संगठनों द्वारा किसी राष्ट्र या उससे संबंधित लोगों से बिना व्यवस्थित अनुमोदन व क्षतिपूरक के जैव संसाधनों का उपयोग करना बायोपायरेसी कहलाता है। नंबर तीन क्वेश्चन देख लीजिए, वाहित मल के प्राथमिक तथा द्वितीयक उपचार में विभेद कीजिए, अंतर बताइए। एक बार और नंबर तीन क्वेश्चन देख लीजिए, वाहित मल के प्राथमिक तथा द्वितीयक उपचार में अंतर बताइए या विभेद कीजिए, दोनों एक ही है। तो उत्तर देख लीजिए, प्राथमिक उपचार के दौरान जैव ऑक्सीजन मांग बीओडी उच्च रहती है, जबकि द्वितीयक उपचार के दौरान यह अपेक्षाकृत रूप से निम्न रहती है। एक बार और उत्तर देख लीजिए, प्राथमिक उपचार के दौरान जैव ऑक्सीजन मांग बीओडी उच्च रहती है, जबकि द्वितीयक उपचार के दौरान यह अपेक्षाकृत रूप से निम्न रहती है।
नंबर चार क्वेश्चन देख लीजिए, रोगजनक क्या है। नंबर चार क्वेश्चन है, रोगजनक क्या है। तो उत्तर देख लीजिए, रोगजनक उन्हें कहा जाता है जिनके कारण कई तरह की बीमारियों का जन्म होता है। इनमें विषाणु, जीवाणु, कवक, परजीवी आदि आते हैं। यह किसी भी जीव, पेड़ पौधे या अन्य सूक्ष्म जीवों को बीमार कर सकते हैं। मानव में जीवों के कारण होने वाले रोग को भी रोगजनक रोगों के रूप में जाना जाता है। एक बार और शुरू से उत्तर देख लीजिए। रोगजनक उन्हें कहा जाता है जिनके कारण कई तरह की बीमारियों का जन्म होता है। इनमें विषाणु, जीवाणु, कवक, परजीवी आदि आते हैं। यह किसी भी जीव, पेड़ पौधे या अन्य सूक्ष्म जीवों को बीमार कर सकते हैं। मानव में जीवों के कारण होने वाले रोग को भी रोगजनक रोगों के रूप में जाना जाता है। नंबर पाँच क्वेश्चन देख लीजिए। नंबर पाँच क्वेश्चन है, जीन की परिभाषा दीजिए, ये कहाँ पाए जाते हैं। नंबर पाँच क्वेश्चन है, जीन की परिभाषा दीजिए, ये कहाँ पाए जाते हैं। तो उत्तर देख लीजिए, एक जीव के किसी भी लक्षण को निर्धारित करने वाले मेंडेलियन कारक को जीन कहते हैं। ये आनुवंशिक पदार्थ की एक प्रकार्यक इकाई होती है। जीन गुणसूत्र पर उपस्थित होते हैं। एक बार और उत्तर देख लीजिए, एक जीव के किसी भी लक्षण को निर्धारित करने वाले मेंडेलियन कारक को जीन कहते हैं। वे आनुवंशिक पदार्थ की एक प्रकार्यक इकाई होती है। जीन गुणसूत्र पर उपस्थित होते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने जीव विज्ञान के पांचों important question देख लिया जो हर साल यूपी बोर्ड में पूछे जाते हैं। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर करें। आपको हमारे चैनल पर ऐसे ही एजुकेशन वीडियो मिलता रहेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।